और दुनिया में गुरु बन के बैठा है, अपना परिचय तो जानता नहीं आप कौन है, आपके पिता कौन है, आप उसका तीसरा नेत्र खोला नहीं, आप अपने को गुरु मान के बड़े बड़े विश्व गुरु बन चुका है। ये सब के सब देश को बर्बाद करने वाला एक एक नायक है।
असुरों में मैं हूँ, हर किसी में मैं हूँ, गंगा में मैं हूँ, हर किसी में। लेकिन पूरी गीता में क्या उनको राधा रानी याद नहीं आई? कहीं पूरी गीता में उन्होंने राधा रानी का नाम नहीं लिया? क्या कारण ऐसा हुआ कि राधा रानी का उन्होंने नाम नहीं लिया पूरी गीता में?
इस प्रसंग में राधा रानी का प्रेम का संपर्क नहीं आता, यहाँ तो लड़ाई का संपर्क आ रहा है ना, इसीलिए राधा रानी का ये तो प्रेम में आएगा ना, वहाँ पर तो प्रेम नहीं, यहाँ तो लड़ाई चल रहा है।
क्योंकि एक तरफ तो पत्नी भी बताई जा रहा है, प्रेमिका भी बताई जा रही है, मामी भी बताई जा रही है, उनके मामे से शादी हुई, तो असलियत में कैसे माने, क्या है राधा रानी का और श्री कृष्ण भगवान?
राधा शब्द के अर्थ किसी एक कन्या नहीं है। रा जितने भी उनके सहचरी थी, ये राधा रानी के अंश से प्रकट हुई थी। जो कह रहे हो ज्ञान अज्ञान से कर रहे, आपको तो फल प्राप्त हो रहा है।
नमस्कार दोस्तों, जनता की आवाज़ में आप सभी का स्वागत है। मैं कन्हैया शर्मा, संतों की सीरीज आपको जारी है, संतों के दर्शन करा रहा हूँ। आपको किस प्रकार की लग रही है मुझे ज़रूर बताना। आज मैं जिन संतों का आपको दर्शन करवा रहा हूँ, आपको करवाने से ज़्यादा खुशी तो मुझे करने में होगी, क्योंकि मैं उनके दर्शन का अभिलाषा हूँ। जैसे कह नहीं सकते मछली पानी के बगैर कितने टाइम रह सकती है, उतना ही मैं उनके दर्शन के बगैर रह पा रहा हूँ। वो तड़प हो रही है, जैसे मछली पानी के लिए वापस जाने के लिए तरस रही है, उसी प्रकार मैं उनके दर्शन के लिए तरस रहा हूँ। क्यों तरस रहा हूँ आपको मैं जाने से पहले ही पता चल जाएगा, लेकिन जो गाँववासी है उनके उनसे वहाँ से जानकारी लूँगा, और क्योंकि उनके थ्रू ही मुझे ये जानकारी मिली। यहाँ पर महात्मा जी है, संत है, जो त्यागी है, तपस्वी है, भजनानंदी है, साक्षात कह सकते हैं ठाकुर जी का रूप है। पहले तो महाराज जी आपको प्रणाम करता हूँ कि आपके थ्रू उनके दर्शन होंगे। पहले आपका शुभ नाम महाराज जी?
जय जय श्री राधे। मेरा नाम सीताराम वर्मा है।
महाराज जी, जैसे कि आप जिस महात्मा जी का हम जिक्र कर रहे थे अभी, जिन महात्मा जी का आप मुझे दर्शन करवाने के लिए कह रहे थे कि इनके दर्शन जीवन में एक बार अवश्य करना, तो मेरी वो अभिलाषा बन जाए।
जी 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 जी।
जब कोई कहता ना इनके जीवन में दर्शन अवश्य करना, तो एक तड़प बन जाती। तो इनके क्या महत्व है, किस प्रकार के संत हैं ये?
हम्म। इनका महत्व ये है कि मैंने जब से मतलब ये है कि करीब करीब बीस बाईस साल हो गए, मैंने तो इनको बाबा महाराज को मतलब ये कि एक ऐसा संत माना है कि इनकी तरह मैंने संत ही नहीं देखा रियली। नहीं तो किसी दुनियादारी से मतलब है इनको, नहीं कोई मतलब है इनको। सिर्फ ये पहले तो ये मधुकरी मांग के लाते थे, टूका टूका मांग के मतलब ये कि मधुकरी खाते थे। इन्हें कुछ दिन आठ सात साल मतलब ये कि ये ये किया, उसके बाद में इन्होंने क्या है फिर भी वो अन्न भी छोड़ दिया। अब क्या है ये गांव से क्या है दूध वूध लाते हैं, उसकी दही जमाते हैं और दही को ही ओनली खा के अपना मतलब ये शरीर को चला रहे हैं और ठाकुर जी का नाम लेते हैं।
जैसे कि ये महाराज जी मैंने देखा है अभी, जैसे कि दीक्षा में, जैसे दीक्षिणा बोलते हैं, कोई पैसा बोलते हैं, वो बिल्कुल नहीं लेते।
हम्म, वो लेते नहीं है बिल्कुल, इनको पैसा से तो कोई मतलब ही नहीं है और अपने ठाकुर जी के भक्ति में लीन है और बस माला करते रहते हैं और गांव के अंदर किसी से बोलते भी नहीं है, मौन है बिल्कुल।
बिल्कुल मौन है। और ये एक गुफा के अंदर कहूँ या कमरे के अंदर कमरा, छोटा सा रूम के अंदर कुटिया के अंदर कुटिया बनी हुई है, छोटी सी अंदर अंदर कुटिया के अंदर कुटिया बनी है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्यों बनी हुई है बता देता हूँ कि बाहर की आवाज़ ना आए और बिल्कुल भी पता ही नहीं चलता बाहर अगर ढोल बज रहा है या कोई कुत्ते चिल्ला रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, पता नहीं चलता, भजन में बाधा नहीं बनती।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल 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 बिल्कुल। उनका फोक-, फोकस यही है कि मेरे भजन में बाधा ना बने। उनका मेन फोकस कुटिया का ऐसा मतलब ये वो बना रखा है उन्होंने एनवायरनमेंट, जिससे उनकी कुटिया में किसी की बाहर की आवाज़ ना आए और जिससे उनको भजन करने में डिस्टर्ब ना हो। और नहीं वो चाहते कि मेरे भजन में बाधा बने, बस ये थोड़ा सा अपना कभी जब भी मतलब ये मधुकरी लेने के लिए, ए, निकलते हैं बस तभी निकलते हैं, नहीं तो अपने भजन में लीन रहते हैं बस।
वो जैसे कि उनसे हम सत्संग लेंगे और महाराज जी से बात करेंगे, उनके भी जीवन में क्या कोई अगर आवश्यकता होगी तो हमारी janta ki aawaz के माध्यम से करेंगे, लेकिन उनकी सत्संग गलती से मिस मत कर देना। आपको मैं बाहर से पहले आपको कुटिया दिखाऊंगा किस प्रकार की छोटी सी कुटिया बनी हुई है। साथियों, ये महाराज जी, जैसे अब ठंड भी बढ़ गई है, शाम हो गई, दिन में ढलते ढलते, और यहाँ पे आया हूँ और महाराज जी के मैं दर्शन कराऊंगा आपको। और ये कच्ची कुटिया है, हालांकि पक्की कुटिया है लेकिन जर्जर है, फिर भी भजन कर रहे हैं अंदर। और अंदर ऐसा कह सकता हूँ गुफा की तरह है, मतलब कमरे के अंदर कमरा एकदम गुफा की तरह है, उनके मैं आपको दर्शन कराऊंगा। हेडपम्प चल रहा नहीं है क्या, खराब है क्या? साथियों, जिन महात्मा जी की हम बात कर रहे थे, ये इनकी कुटिया है जैसे कि, और मैं आपको बताऊं, इधर से आना, ये कच्ची कुटिया है, इसके अंदर महात-, महात्मा जी हैं और अभी हम अंदर जाएंगे और अंदर एकांत में रहते हैं और उनके दर्शन मेरे जीवन का एक सौभाग्य है, क्यों मैं दर्शन का अभिलाषा हूँ। मैं ध्यान रखना, आपको करवाना वो तो अलग बात होगी, मैं खुद करना चाहता हूँ। धीरे इसलिए बोल रहा हूँ, उनको ऐसा लगे नहीं कि मैं पहले ही से ज़ोर ज़ोर से बोल रहा हूँ, तो उनसे सत्संग लूँगा। और ध्यान रखना, आज की सत्संग आपके जीवन की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण होगी और आप इसको रिवाइंड करके एक बार ज़रूर सुन लेना, आपको क्या प्राप्त हो रहा है मुझे ज़रूर बताना। मैं संत के दर्शन के लिए जाऊंगा, लेकिन इससे पहले इनके एक शिष्य हैं, वो आ रहे हैं, उनके ज़रिए हमें जानकारी मिली, वो आ रहे हैं, वो हमें अंदर लेके जाएंगे। तब तक इनकी भजन में बाधा नहीं बनेगी, क्योंकि इनके शिष्य ही समझ पाएंगे और कब कैसे एंट्री होगी, क्या शब्द से एंट्री होगी वो मुझे पता नहीं। कुछ कोड शब्द होते हैं अंदर खोलने के या पता नहीं कुछ है, मेरे अंदाज से खुला नहीं इतने टाइम में, लेकिन इसके अंदर अभी तक महात्मा जी है।
अंदर है, ये मुझे पता चला, अंदर महाराज जी है। महाराज जी पहले तो मेरी तरफ से आप प्रणाम स्वीकार करें।
अरे प्रणाम क्या, हम आप सब बराबर है, सब परमात्मा का अंश आत्मा है। आत्मा कोई छोटे बड़े नहीं होते।
महाराज जी जैसे कि
वो जिसके घमंडी हो जाता है ना, वो अपने को पूजाने लगता है। जब वो देखेगा जो आपके अंदर जो विराजमान है वो मेरे अंदर हो, हो सके आप वाल्मीकि हो अर्थात भंगी हो, लेकिन आपके अंदर जो है वो हमारे अंदर वही है, दोनों में कोई भेद नहीं है। कितना भी भजन करे भेद हो नहीं सकता है। आत्मा तो आत्मा रहेगा, परमात्मा तो परमात्मा ही रहेगा।
महाराज जी जैसे कि मैंने गीता में सुना है और देखा भी है, श्री कृष्ण भगवान गीता गाते हैं और अर्जुन को सुनाते हैं, लेकिन उस उन्होंने श्री कृष्ण भगवान ने गीता में अपना जिक्र किया कि मैं असुरों में मैं हूँ, हर किसी में मैं हूँ, गंगा में मैं हूँ, हर किसी में, लेकिन पूरी गीता में क्या उनको राधा रानी याद नहीं आई? कहीं पूरी गीता में उन्होंने राधा रानी का नाम नहीं लिया? क्या कारण ऐसा हुआ कि राधा रानी का उन्होंने नाम नहीं लिया पूरी गीता में?
राधा रानी के साथ गीते का संपर्क होगा नहीं। यहाँ तो गीता प्रसंग आया लड़ाई के समय। अर्जुन कहा हम अपने गुरु से, अपने पिता और अपने भाइयों से, अपने परिजनों से लड़ाई नहीं करेंगे, हम यहाँ से चले जाएंगे, इनको सारे सौंप करके। वो अर्जुन को कहता है तुम धर्म युद्ध करो, लड़ो। इस प्रसंग में राधा रानी का प्रेम का संपर्क नहीं आता, यहाँ तो लड़ाई का संपर्क आ रहा है ना, इसीलिए राधा रानी का ये तो प्रेम में आएगा ना, वहाँ पर तो प्रेम नहीं, यहाँ तो लड़ाई चल रहा है। यहाँ अर्जुन के द्वारा सारे दुष्टों को दंड देने चाहता है, इसीलिए वहाँ राधा रानी का संपर्क आना मुश्किल है। यहाँ तो बिल्कुल युद्ध क्षेत्रे, धर्म क्षेत्रे, कुरुक्षेत्रे, गुरु गुरु जो गीता जो है, और धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र, और कुरुक्षेत्र में धर्म क्षेत्र में धर्म युद्ध हो रहा है। यहाँ कपट युद्ध नहीं, धर्म युद्ध हो रहा है। लेकिन छल कपट का ये करने के कारण छल कपट से मारा गया, वो अलग बात है। अब वहां पर राधा रानी का प्रसंग कहाँ से आ जाएगा? ये तो युद्ध क्षेत्र में पूरा जितना भी गुरु गीता युद्ध क्षेत्र में तैयार हो गया, फिर भी अर्जुन कह रहे मैं युद्ध नहीं करूंगा। तब विश्वरूप दिखाया, दिखा के बोल, दिखा के उनको चमत्कार दिखाया, मैं ही सब कुछ हूँ और मेरे अंदर सब कुछ घुस रहा है, तुम क्या मारोगे, तुम तो केवल निमित्त मात्र, मैं ही सबको मार रखा हूँ और मारूंगा सब कुछ। इसीलिए दिखाया जबरदस्ती अर्जुन को दुष्ट नाश करने के लिए प्रेरणा करना और कुछ नहीं, इसीलिए असंभव है वहाँ पर। राधा रानी की तो वो प्रेम लीला है।
महाराज जी ने जैसे कहा, सत्य बात यह है, राधा रानी के तो जिक्र आता है जहाँ प्रेम है, और राधा रानी का नाम एक समझ लो प्रेम की परिभाषा है, और जहाँ प्रेम की बात आएगी वहीं राधा रानी का नाम आएगा। और जैसे कि कुछ भाइयों ने जो सवाल किए थे वो मैं डायरी में लिखा भी है। महाराज जी, एक छोटा सा राधा रानी के संबंधित मेरे एक सवाल मन में और जिज्ञासु आ रहा है, राधा रानी के संबंधित ही आ रहा है। जैसे आज के टाइम में दुर्भाग्य कहूँ कि पता नहीं, ये टीवी चैनल के माध्यम से, किसी कोई ग्रंथों के माध्यम से आज के समय बताया जा रहा है, कहीं राधा रानी की श्री कृष्ण भगवान की बेटी थी कि कंधे से जन्म लिया, कोई कह रहा है मामी थी, कोई कह रहा है प्रेमिका की, कोई कह रहा है अर्धांगिनी थी, कोई कह रहा है पत्नी थी। तो एक उलझन आ रही है हमारे आज की नई पीढ़ी के सामने कि राधा रानी का अस्तित्व संतों से जाने कि असलियत में हम किन की तरफ जाएं, क्योंकि एक तरफ तो पत्नी भी बताई जा रहा है, प्रेमिका भी बताई जा रही है, मामी भी बताई जा रही है, उनके मामे से शादी हुई, तो असलियत में कैसे माने क्या है राधा रानी का और श्री कृष्ण भगवान?
भगवान श्री कृष्ण आया था, सौ पार्षद सिय धाम लेके आया था। वहाँ पर ना तो स्त्री था ना पुरुष था, वहाँ तो पुरुष केवल कृष्ण है और संसार प्रकृति था। प्रकृति और पुरुष में बहुत अंतर है। और वो राधा शब्द के अर्थ किसी एक कन्या नहीं है। रा जितने भी उनके सहचरी थी ये राधा रानी के अंश से प्रकट हुई थी, ललिता विशाखा आदि।
हाँ, आठों सखा।
हाँ, आठों सखी, आठ से चौसठ सखी, सभी आठ आठ के आठ आठ ज्योतिश्वरी है, आठ आठ से चौसठ सखी है, सब ज्योतिश्वरी। ललिता विशाखा चित्ता इंद्रिका चौक चंपकंग रंगम देवी सुंग विद्यांग सुदेविकांग, ये सब इनके आठ आठ और सखी है, सब ज्योतिश्वरी है। और ये कृष्ण परमात्मा है, ना तो किसी के मामा है, ना तो किसी का भंजा है, ना तो किसी का बाप है, किसी को बेटा है। जो जिस भाव से उसको भजना करता है उसको उसी भाव से प्राप्त होता है। ये तो केवल परमात्मा के साथ आत्मा का मिलन है। अगर कोई स्त्री अपने पति तो नकल पति है, परम पति परमेश्वर को अपने वासना ये में उसी प्रकार से भजन करे, उसके साथ भी कृष्ण उसके अपने रूप लेकर उसके घर में जाके उनसे प्रेम विलास कर सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं।
महाराज जी, जैसे एक मन में पीड़ा हो रही है कि मैं भी श्री कृष्ण भगवान से मिलना चाहता हूँ। एक हृदय से कह रहा हूँ कि मेरी अभिलाषा रहती है कब मिलूंगा, मैं भटक रहा हूँ दर दर जंगलों में हर जगह, लेकिन आपके माध्यम से मार्ग चाहता हूँ कि श्री कृष्ण भगवान मैं और मेरे जैसे कोई बहुत सारे प्यासे होंगे जो भजन के, भगवान के दर्शन के, तो कैसे मिल सकता हूँ, कौन से मार्ग है कि आज के गृहस्थी जीवन के साथ साथ भी मिलना चाहता हूँ, उनको दोनों तरफ मैं निभा सकूँ, तो मार्गदर्शन कीजिए।
उसके लिए आप कृष्णा का भजन नहीं कर सकते हो, आपको छोटे से जगह में पहुंचना पड़ेगा। छोटे, बिल्कुल छोटे से छोटे,
इस कहाँ से शुरू करूँ मैं?
बिल्कुल अपने पिताजी से, माताजी से, या पिता माता के पिता, दादा दादी से, वहां से शुरू करें। दादा दादी है तो परम परम पिता परमेश्वर जो जिसको कहता है पितरों, उन उनका सेवा करना पड़ेगा। परंपरा से जाएगा, यहाँ से सीधा नहीं जाएगा। जो भी आप गुरु बना रहे हैं वो कच्चा है, उसका तीसरा नेत्र खोला नहीं है। जिसका तीसरा नेत्र खोला नहीं, जो भगवान को देखा नहीं, वो दूसरे को रास्ता क्या दिखाएगा? उसको कुछ मालूम नहीं। वो शास्त्र ग्रंथ हम जैसे पंडितों का, पाखंडियों का रचना को पढ़ के हम बड़े बड़े लेक्चर दे के मनुष्य को मन को आकर्षण करके चेला तो बना सकता है, उनका वास्तविक कल्याण नहीं कर सकता है, ना आप अपना ना दूसरे का कल्याण कर सकता है। वो केवल मार्ग दर्शाता है, वो मार्ग सच है कि झूठ है उसका परीक्षा कभी किया नहीं। सुन के सुन के फलाना किया, अच्छा काम किया, वह ने अच्छा किया, हम किया, लेकिन अच्छा बुरा जब सामने आ जाए तब मालूम होता है।
जैसे कि महाराज जी कह रहे हैं वो बात सत्य है, हम बुड़बक हैं कि हमारे घर पर भगवान होते हैं और हम पहचान नहीं पाते हैं माता पिता के स्वरूप, जिनके दादा दादी के स्वरूप में भगवान हमारे घर पर है, जैसे महाराज जी बात कही है उस मार्गदर्शन से। और हम हैं कि इधर उधर भागते हैं कि संतों के पास, मंदिरों के पास, अघोरियों के पास, जैसे पंडितों के पास, तो असलियत में घर में हमारे भगवान हैं। महाराज जी जैसे कि आप बचपन से बाल्यावस्था से सन्यासी है महाराज जी,
ना बल्लभ नहीं, नहीं गृहस्थ भी नहीं, ऐसे पढ़ लिख के चले आया।
गृहस्थी पालन करके आए, ब्रह्मचारी, हाँ महाराज जी जैसे मैं आपके जीवन का थोड़ा अनुभव जानना चाहता हूँ, किस प्रकार का भक्ति मार्ग का अनुभव रहा?
हाँ, हम बचपन से उदार थे, मिट्टी का मूर्ति बनाते थे बच्चों से। पंद्रह सोलह साल तक तो नंगा डोलते थे, नंगा नहाते थे, छोरियों के साथ कंधा में कंधा में मिला के पेट में जाते थे। हमें कुछ ज्ञान ज्ञान ही नहीं था और अज्ञान के साथ कोई साधु हमारे यहाँ कीर्तन करने आते, उनके साथ उनको बोला कि मैं भी आऊँगा, तो चुप घर से निकाल के भाग आया। और वहाँ से उनके साथ गीता आदि अध्ययन किया, फिर भगवान के बारे में जाना, उसके बाद उससे आगे बढ़ा और आगे गुरु मिला। उसके बाद हम साधना करते करते कृष्ण भगवान से पूछा, मेरे आँख क्यों नहीं खुल रहे हो, मुझे देखने नहीं दे रहे हो, तो मैं ये जानने चाहता हूँ कौन बड़ा है, किनका किसका भजन करना है। अब तक मैंने बहुत लड़ाई झेड़ा, बहुत तांत्रिकों के साथ लड़ाई किया, बेगार देखे अपने चेला को, मेरे देख आवाज़ को बम्बा विष्णु महेश्वर और तैतीस करोड़ देवता मिलके बंद कर रखा है। और उनको बोलता हूँ तो बोले नहीं खोलूंगा नहीं, तुमसे डर है हमारा, हम डरते हैं तुमसे। तो कृष्ण भगवान से पूछा, आप मुझे पहले क्यों नहीं बताया ये करना बाहर? कृष्ण भगवान ने बताया कि मैंने बताया तो नहीं, तुम्हें प्रेरणा तो दिया अंदर के अंदर, अंदर से, जो भजन करना है तो महाब्रह्मांड गुरु का, भजन करना है तो महाब्रह्मण्य गुरु का मैं पालन करता हूँ विश्व को, मैं विष्णु हूँ तो उन्हीं के भजन करने से मुझे शक्ति मिलता है, तभी मैं पालन करने में समर्थ हूँ। ब्रह्मा जी सृष्टि करता है तो उन्हीं के भजन करने के कारण, उनके गुरु महाब्रह्मण्य गुरु, उनका भजन करने के कारण ही मुझे शक्ति मिलता है, तभी मैं सृष्टि करता हूँ। शिव संहार करता है पहले वही गुरु के भजन के कारण ही। अर्थात हम स्वतंत्र देवता नहीं है, उनके संतान है, महाब्रह्मण्य गुरु के संतान है। इसीलिए कृष्ण बोला कि तुमको तो हमने प्रेरणा दिया, असली किसका भजन करना है, महाब्रह्मण्य गुरु का। जो सनातन धर्म शब्द में ब्रह्मा ब्रह्मा विष्णु महेश्वर तक पहुंचाता है, ये सनातन धर्म नहीं है। सनातन शब्द का अर्थ है पुरातन, कभी बना नहीं। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर के पिता, ब्रह्मा विष्णु महेश्वर के जो गुरु है वो महाब्रह्मण्य गुरु, उसी का ही आराधना हमारा कर्तव्य है। और किसी जितने भी शास्त्र ग्रंथ लिखा है, ये पंडितों का लिखा हुआ छल है। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर तक वो ज्ञान है। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर को पूजाना और तैतीस कोटि देवता को पूजाना, उसके फल स्वरूप कुछ प्राप्त तो नहीं होना है। क्या अमेरिका के आदमी कृष्ण का भजन नहीं करता है, उसके घर में बाल बच्चा नहीं होता है, उसको गाय, उसके गाय दूध नहीं देते, उसके पेड़ बगीचा से फल प्राप्त होता नहीं, सब कुछ हो रहा है तो कृष्ण का भजन क्यों करे? जहाँ अल्लाह अल्लाह होता है वहाँ क्या उनको बाल बच्चा पैदा नहीं हो रहा, ना उनको खाना नहीं मिल रहा है, ना उनको दिमाग में कमी है, या वो इंजीनियर डॉक्टर नहीं बन सकता है, वो सब कुछ बन सकता है। अतएव जो ब्रह्मा विष्णु महेश्वर पूजा केवल भारतवर्ष नामक एक छोटा सा खंड है, उसमें इसको पूजा जाता है, ये संपूर्ण गलत है, ये सनातन धर्म नहीं है। सनातन धर्म को छिपाया गया है और तैतीस कोटि देवता का पूजन करके पंडित लोग ये नए नए झूठे नाटक बनाया। जितना भी रामायण महाभारत में है वो थोड़ा सा शब्द को अति मनोरंजन करने के लिए बहुत बड़ा बड़ा के लिखा गया है, उसमें जो भी लिखा वो सत्य नहीं है, झूठ है। जैसे कि हनुमान जी सूर्य को निकाल लिया, हनुमान जी के पूंछ में आग लगा दिया, लंका जल गया। इसी प्रकार जितने भी लिखा गया है सब मनुष्य को डराने धमकाने का एक तरीका है। उसी प्रकार से नरक आदि का डर दिखा के उसको अपने पूजा पाठ में लगा के ब्राह्मण लोग अपना कमाई करता है, उसके अलावा और कुछ नहीं है। और दुनिया में गुरु बन के बैठा है, अपना परिचय तो जानता नहीं आप कौन है, आपके पिता कौन है, आप उसका तीसरा नेत्र खोला नहीं, आप अपने को गुरु मान के बड़े बड़े विश्व गुरु बन चुका है। ये सब के सब देश को बर्बाद करने वाला एक एक नायक है।
महाराज जी, जैसे कि आज के टाइम में उन जैसे दुकानदारों की कहूँ, उन गुरुओं की जो आश्रम की दुकानदारी खुली हुई है, जो गुरु बनाने की एक परंपरा बन गई, फैक्ट्री खोली अपने शिष्य बनाने की, फिर तो लेकिन आज के टाइम वही कह रहे हैं कि इस चार संप्रदाय, पांच संप्रदाय जो भी है, उन सब
ये चार संप्रदाय भी संपूर्ण गलत है।
ये भी मैं जानना
चारों संप्रदाय में द्वंद्व है। गौड़ीय रामानंद को नहीं मानता है, रामानंद निम्बार्क को नहीं मानता है, और मुसलमान गंगा को नहीं मानता है, हिंदू जमजम को नहीं मानता है। लेकिन जितना भी ये है कि पंडितों का और राजनीतिक खेल है, या आपस में लड़ाने के काम है और आपस में लड़ा के अपने बीच में आनंद लेने का काम है इनका, और रोजगार करने का काम है, और कुछ नहीं है।
जैसे कि महाराज जी कह रहे हैं, जैसे दो पत्थरों से एक आग बनाने का काम होता है, दो पत्थरों से आपस में टकराएंगे ना, जब पहले आग बनती थी, उसी प्रकार हम दोनों को टकरा के बीच में कोई आग जला रहा है और अपना सिट्टा या अपना भुट्टा सेक रहा है। महाराज जी, जैसे माताएं बहनें हैं जो भजनों में घर में गश्ती में भजन कर रही है, माला कर रही है, तो वो कह रही है हमें भगवान के पथ पर चलें तो हम किस प्रकार कौन से नियम करें, ये किस प्रकार करें, तो माताओं के लिए विशेष तौर पर आज मार्गदर्शन कीजिए। मैं छोड़
माता अगर अपने भजन को सही रखने चाहे तो वो अपने सास का सेवा करे, आपके सास के सास के पूर्वज का सेवा करे, और कोई उपाय नहीं, ना तो दुर्गा आके उनको सहायता करेगा, ना तो गायत्री माता आके सहायता करेगा, ना कुछ बोलेगा।
हम्म, सास की सेवा करें।
इसके अलावा कुछ नहीं, क्योंकि हमारे पास कोई भगवान बोल के अभी हाजिर हो नहीं सकता माता पिता के अलावा। माता पिता का सेवा ही परम धर्म है, और धर्म जिस एरिया में जिस जिसको मान रखा है वहाँ से वो जन्म लेते ही उनके माता पिता बना देता है। जन्म जब लेता है शुद्ध सत्य है, उनको भी भूख प्यास सर्दी गर्मी लगता है, और हिंदुओं को भी लगता है, ईसाइयों को भी लगता है, क्रिश्चियनों को भी लगता है। सब संतान जब जन्म लेता है उसको अगर दूध पिलाओ तो दूध का क्रिया होता है, दारू पिलाओ तो दारू का क्रिया, क्रिया होता है, चाय पिलाओ तो चाय का क्रिया होता है। बच्चों का रंग बदल जाता है, सब उसका ठाट बीट बदल जाता है और उसका धर्म भी बदल जाता है। बाकी धर्म प्रचार करने वाला जो ठेकेदार है वो सब धंधेबाज, अपना पेट भरने का, कोई पेट नहीं तो नाम कमाने के लिए अधर्म का साथ दे रहे। कुछ नाम तो होगा, कुछ मिले ना मिले।
संत सेवा का क्या जीवन में महत्व होता है और संत सेवा का क्या फल होता है?
आप जो कह रहे हो ज्ञान अज्ञान से कर रहे, आपको तो फल प्राप्त हो रहा है। तो आप जो कर रहे हैं वो न, संत भाव से कर रहे हैं, आपको तो फल मिल रहा है, संत को कुछ नहीं मिल रहा है। संत तो ऐसे ही रहेगा, भूस और कूड़ा रह गया, क्योंकि उसको अभी ज्ञान की ये नहीं। संत खुद वो बन चुका है, दूसरे का सेवा लेने का अधिकार मान चुका है, लेकिन उसको मालूम नहीं है केवल मन से बड़ा कुछ वस्तु नहीं, मन ही सब कुछ है। मन दे सकते हो गुरु के चरण में, और धन से गुरु का पेट भरेगा नहीं। अगर असली गुरु होगा तो धन नहीं मांगेगा, मन होगा। मन से तुम ईश्वर का आराधना करो, माता पिता का सेवा करो, संसार का कल्याण करो, गरीब दुखी का निवाला दो, गरीब दुखी को सहायता करो, यही धर्म है। क्योंकि आत्मा परमात्मा जो है, आत्मा आत्मेश्वर है, आत्मा का ईश्वर है। आत्मा का जो सेवा करता है वो परमात्मा उसी से खुश हो जाता है।
जैसे कि महाराज जी ने सेवा के भाव के बारे में बताया और मुझे बहुत खुशी हुई कि मैं हर बार माँ की सेवा का बोलता हूँ। आज मुझे इन संतों के माध्यम से पिता की सेवा, दादा की सेवा, दादी की सेवा का जो इन्होंने मुझे मार्गदर्शन दिया है, मैंने पहली बार ऐसे सुना कि पिता की सेवा के लिए कोई संत कहता है, माता के लिए मैं हर बार कहता था। आज मुझे महाराज जी आपके मुखारबिंद से ये आपके मार्गदर्शन के अनुसार ये जानकारी मिली है।
इसीलिए अमावस्या के दिन जो पिता माता का सेवा करता है उस प्रकार नहीं सेवा किया जाता है। पिता माता को कहीं जंगल में छोड़ दिया जाता है, क्योंकि हम यहाँ स्त्री पुरुष के साथ प्रेयर करेंगे तो माता पिता के सामने नहीं होना चाहिए, अब शर्म होता है, इसलिए दूर पटक देता है। ऐसे नहीं, माता पिता के स्थान बनाओ, वहाँ पर सेवा करो, माता पिता खुद आपसे बात करेगा और दादा दादी भी बात करेगा, वो कभी मरता नहीं। हमारे आत्मा मरता नहीं, वो अमर है, उसके साथ मन बुद्धि अहंकार जुड़ा हुआ है, वो लिंग शरीर है, लिंग शरीर के अंत नहीं है। कृष्ण अगर होता तो कृष्ण सबको दिख जाता, क्योंकि उसके शरीर है, शरीर नहीं है, लिंग शरीर है। लिंग शरीर मन बुद्धि अहंकार, मन बुद्धि अहंकार को देखा नहीं जाता है, और उस मन बुद्धि अहंकार उसके साथ आत्मा जरूर है, वो आत्मा परमात्मा का अंश है और उसका सेवा करने से परमात्मा का सेवा हो जाता है, और माता का सेवा करने से जगत माता का सेवा हो जाता है, पिता का सेवा करने के से जगत पिता का सेवा हो जाता है। पिता धर्म पिता स्वर्ग पिता धर्म पिता ही परमंतप पितरी पितिमा पन्ने प्रियंते सर्वदेवता। पिता का सेवा करने से सारे देवता खुश हो जाता है। तैतीस कोटि देवता के पीछे भागने का कोई आवश्यक नहीं। पिता आगे आदेश दे दिया, जा तेरा कल्याण हो तो कल्याण होने में कोई रुकावट नहीं डाल सकता है, क्योंकि पिता ही तुम्हें जन्म दिया, पिता ही तुम्हें पालन पोषण किया, उसमें तैतीस कोटि देवता कोई रुकावट डाल नहीं सकता, उसमें कोई सामर्थ्य नहीं है।
जैसे कि महाराज ने भी कहा और सत्य बात है, आज मैंने जो इस सत्संग में पाया है, मैंने तो बहुत कुछ पाया है। आपने क्या आज के सत्संग में कुछ पाया था? मुझे ज़रूर बताना। और संतों की सीरीज आपको कैसी लग रही है मुझे ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं नए संत महात्मा के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। लेकिन याद रखना, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, भूल ना जाना।